तो pathaan एक फ्लॉप फिल्म है। जी हाँ दोस्तों, ये मैं नहीं कह रहा, बट सोशल मीडिया पे ऐसा नैरेटिव दिया जा रहा है कि pathaan फिल्म एक बहुत ही फ्लॉप और डिजास्टर फिल्म है। एक ऐसी फिल्म जिसने दो दिन में वर्ल्ड वाइड दो सौ उन्नीस करोड़ का बिजनेस किया, उस फिल्म को एक घटिया और बकवास फिल्म बताया जा रहा है। तो जानने की कोशिश करते हैं कि क्या नैरेटिव दिए जा रहे हैं कि pathaan एक फ्लॉप फिल्म है। नैरेटिव नंबर वन, कहा जा रहा है कि यह फिल्म Shahrukh Khan की कमबैक फिल्म है और सिर्फ इस वजह से ऑडियंस उनको देखने के लिए इतनी ज्यादा उत्सुक थी कि वो बार बार थिएटर्स जा रही है। तो बेसिकली दस साल से जब Shahrukh Khan की फिल्में काम नहीं कर रही थी, जब उनकी फैन फ्लॉप हुई, जब उनकी जब हैरी मेट सेजल फ्लॉप हुई, तो ये कहा गया कि Shahrukh Khan गलत स्क्रिप्ट चूज कर रहे हैं, उन्हें बेटर स्क्रिप्ट चूज करनी चाहिए। बाद में ये तक कह दिया गया कि इनका एक एरा था जो कि खत्म हो चुका है। लेकिन आज जब उन्होंने हिट दी है तो कोई ये मानने को तैयार नहीं है कि ये फिल्म अच्छी है, कोई ये भी मानने को तैयार नहीं है कि ये फिल्म पब्लिक को पसंद आ रही है, कोई ये भी मानने को तैयार नहीं है कि ये बॉक्स ऑफिस में नए नए रिकॉर्ड्स बना रही है। पर सब ये कहने में तुले हुए हैं कि ये बहुत ही घटिया फिल्म है और सिर्फ Shahrukh Khan की वजह से ही इसको ओवर हाइप मिल रहा है। Narrative number two, I M D B rating. जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं pathaan की I M D B rating जो है वो इस वक्त तकरीबन सात पहुंच चुकी है, यानी सेवन आउट ऑफ टेन। और इस वजह से कहा जा रहा है कि ये फिल्म कुछ भी खास नहीं है, पब्लिक इसको बुरी रेटिंग दे रही है, लेकिन क्योंकि क्रिटिक्स ने इसको जबरदस्ती ओवर हाइप कर दिया है, इस वजह से पब्लिक इसको बार बार जाके देख रही है। तो चलिए कुछ साल पीछे चलते हैं और आपको स्पाई यूनिवर्स के बारे में कुछ बता देते हैं। एक था टाइगर, जो स्पाई यूनिवर्स की पहली फिल्म थी, उसने करीबन एक सौ निन्यानवे करोड़ का बिजनेस किया था। जी हाँ, वो फिल्म ब्लॉकबस्टर डिक्लेयर की गई थी और उस फिल्म की I M D B rating internet पे फाइव पॉइंट फाइव है। सिमिलरली इसका सीक्वल टाइगर जिंदा है। जी हाँ दोस्तों, टाइगर जिंदा है साल दो हज़ार सत्रह में रिलीज हुई थी। ये एक क्रिसमस रिलीज थी और इस फिल्म ने भी बॉक्स ऑफिस पे बड़े बड़े रिकॉर्ड कायम किए थे। इस फिल्म का टोटल कलेक्शन तकरीबन तीन सौ चालीस करोड़ था और इस फिल्म को भी ब्लॉकबस्टर डिक्लेयर किया गया था। जी हाँ, इस फिल्म की I M D B rating five point nine है। और फाइनली स्पाई यूनिवर्स की लास्ट फिल्म वॉर, ये फिल्म दो हज़ार उन्नीस में रिलीज हुई थी। दो हज़ार उन्नीस गांधी जयंती पे जब ये फिल्म रिलीज हुई तो इसने बॉक्स ऑफिस पे बहुत बड़ा धमाका किया था। टाइगर श्रॉफ और ऋतिक रोशन को साथ में देख के ऑडियंस बिल्कुल पागल हो गई थी। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पे तकरीबन तीन सौ अट्ठारह करोड़ का बिजनेस किया और ये उस साल की सबसे बड़ी हाईएस्ट ग्रॉसिंग फिल्म बनी। लेकिन इसकी I M D B six point five है। तो बेसिकली जो I M D B rating है और जो पब्लिक के रिव्यूज है वो बिल्कुल मैच नहीं कर रहे हैं। मतलब जिस भी फिल्म की I M D B rating कम होती है उस फिल्म के पब्लिक रिव्यूज उतने ही ज्यादा बेटर होते हैं। एक्चुअली सच बताऊं तो प्रॉब्लम ये है ही नहीं, प्रॉब्लम ये है कि हम ये गलतफहमी पाल के बैठे हुए हैं कि जितने भी लोग फिल्म देखते हैं वो सब लोग जाके I M D B पे रेटिंग देते हैं। मतलब अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपने भी I M D B पे जाके रेटिंग दे दी होगी। तीसरा नैरेटिव, फेक रिव्यूज। जी हाँ, pathaan के बारे में कहा जा रहा है कि ये एक बिल्कुल एवरेज सी फिल्म है जिसको जबरदस्ती चार से साढ़े चार स्टार दे दिए गए हैं और सिर्फ इनकी स्टार रेटिंग की वजह से ये फिल्म कमा रही है। अगर आपको याद दिला दूं तो लास्ट ईयर जब ब्रह्मास्त्र नौ सितंबर को रिलीज हुई थी तो बड़े बड़े क्रिटिक्स ने इसको डेढ़ से दो स्टार दिए थे, लेकिन कहीं ना कहीं पब्लिक को वो फिल्म इतनी तो पसंद आई कि उस फिल्म ने ढाई सौ करोड़ से ऊपर का बिजनेस किया। अब उस फिल्म का बजट चार सौ दस करोड़ था या कितना था ये तो नहीं पता, लेकिन इतना सबको पता है कि एक फ्लॉप फिल्म का कभी सीक्वल नहीं बनता। Narrative number four, festive release. जी हाँ, pathaan के बारे में यह कहा जा रहा है कि ये क्योंकि रिपब्लिक डे पे रिलीज हुई सिर्फ इसलिए ये फिल्म कमा रही है। तो चलिए कैलेंडर को एक साल पीछे ले चलते हैं। दो हज़ार बाईस में जब बच्चन पांडे होली पे रिलीज हुई थी तो वो फ्लॉप रही थी। इसी के साथ साथ अक्षय कुमार की एक बहुत बड़ी फिल्म रक्षाबंधन भी रक्षाबंधन के मौके पे रिलीज हुई थी, वो फिल्म भी फ्लॉप रही।
फिर दिवाली पे ही अक्षय कुमार की एक और फिल्म राम सेतु और अजय देवगन की thank God release हुई। दोनों ही फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। इसी के साथ ईद पे रनवे थर्टी फोर हो या हीरोपंती टू, क्रिसमस पर सर्कस, तीनों फिल्म का सेम हाल रहा। आपको बता दूं कि हम दो हज़ार तेईस में जी रहे हैं और पिछले साल ने हमें यही सिखाया है कि सिर्फ कंटेंट वर्क करता है। शायद यही रीजन है कि बॉलीवुड की सिर्फ पांच फिल्में पिछले साल सक्सेसफुल रही। तो प्रॉब्लम है कहां आखिर, मैं बताता हूं। प्रॉब्लम बेसिकली ये है कि हमें different point of views accept करना नहीं आता। हम कहने को तो डेमोक्रेसी में रहते हैं, बट अगर हमारी बताई हुई फिल्म हिट और हमारी बताई हुई फिल्म फ्लॉप होती है तो हम क्या कहते हैं कि देखो मैंने क्या बताया था। लेकिन वही अगर हमारा प्रेडिक्शन गलत हो जाता है तो हम कहते हैं कि नहीं जी, हमारा प्रेडिक्शन बिल्कुल सही था, वो तो जनता पागल हो गई है जो इस फिल्म को हिट करा रही है। मतलब यशराज ने सारे क्रिटिक्स को पैसे खिला दिए, ये तो मैं मानता हूं, बट क्या उन्हें गेटी गैलेक्सी के बाद सारी पब्लिक को पैसे खिला दिए कि वो खुशी के मारे नाच रही है? तो आपने pathaan फिल्म देख ली, पसंद आई मुबारक हो, नहीं पसंद आई फिर भी मुबारक हो, लेकिन इस आजाद भारत में कम से कम एक आम आदमी से एक फिल्म को पसंद और नापसंद करने का हक मत छीनिए। वैसे आपको नहीं पता तो बता दूं कि रिपब्लिक डे की छुट्टी अब बिल्कुल खत्म हो चुकी है और इसके बावजूद भी ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पे चार सौ करोड़ का बिजनेस करने वाली है। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भले ही मत करिएगा, पर इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि उन लोगों का गेम एक्सपोज हो जो इस फिल्म के खिलाफ जबरदस्ती एक नेगेटिविटी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं।